नमस्कार, मैं सतीश कुमार और आप देख रहे हैं Rewari Hulchul और हम दिखाते हैं आपको आज देश विदेश की खबरें। जिन खबरों में मुख्य रूप से हम आपको बता दें कि rps एक स्कूल संस्था पर आयकर विभाग की बड़ी छापेमारी काफ़ी दिन से चल रही है, काफ़ी सुर्खियों में है ये। और आपको बता दें कि सरकारी स्कूलों में तैनात टीचर वहां नौकरी करने की बजाय हरियाणा के बड़े स्कूल ग्रुप rps में पढ़ा रहे हैं। आयकर विभाग की रैड में खुलासा हुआ है और इस बिल्डर, आरओएफ बिल्डर व rps स्कूल ग्रुप पर चल रही आयकर विभाग की रैड में ये पता चला है। अब तक 4-5 टीचर ऐसे मिले हैं जो कहने को तो सरकारी स्कूलों में टीचर हैं, लेकिन ये 10वीं से लेकर 12वीं के छात्रों को rps ग्रुप के स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। ऐसे 2 टीचर मेवात व पंचकुला के सरकारी स्कूलों में कार्यरत हैं, लेकिन वे rps ग्रुप के रेवाड़ी व गुड़गांव स्कूल में पढ़ा रहे हैं। इन टीचरों को यहां पढ़ाने के लिए 2.5 लाख रुपये तक सैलरी हर महीने दी जा रही है। ये सैलरी कैश में दिए जाने की ट्रांजैक्शन रैड के दौरान आयकर विभाग को मिली है। rps ग्रुप के स्कूल हरियाणा के रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, गुड़गांव, धारूहेड़ा, नारनौल, हांसी, कोसली, हिसार, करनाल, दादरी, रोहतक, कनीना, राजस्थान, अलवर के बहरोड़ में चल रहे हैं। इन टीचरों को नौकरी से हटवाने के लिए आयकर विभाग की टीम जल्द ही शिक्षा विभाग से संपर्क कर कार्रवाई कराने जा रही है। आयकर विभाग के प्रिंसिपल डायरेक्टर आनंद झा के सुपरविजन में एडिशनल डायरेक्टर अमनप्रीत की टीम ने रेड की ये कार्रवाई कराई है। इसमें आयकर विभाग गुड़गांव व हरियाणा के कई जिलों की टीम के अलावा श्रीनगर, जम्मू, लुधियाना, जालंधर, अमृतसर की टीमों को भी मदद के लिए बुलाया गया। रेड के दौरान अब तक 12 करोड़ रुपए की ज्वेलरी व 4.5 करोड़ के करीब कैश बरामद किया जा चुका है। गुड़गांव समेत अन्य जगहों पर काफ़ी प्रॉपर्टी के दस्तावेज भी आयकर विभाग की टीम ने रेड में जब्त किए हैं। इसमें अब ये चेक किया जा रहा है कि ये प्रॉपर्टी बेनामी है या नहीं। दिल थाम के बैठिए, दूसरी एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर निकलकर सामने आ रही है। सूत्रों द्वारा पता चला है कि राजस्थान को दो प्रदेशों में बांटा जा सकता है। यह सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। यह खबर सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड हो रही है। राजस्थान में 2 स्टेट के रूप में टुकड़े किए जाने की संभावना को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चर्चाओं का बाजार गर्म है। इस आधार पर यह भी कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार आगामी विधानसभा चुनाव से पहले अपना मास्टर स्ट्रोक खेलकर मरु प्रदेश की घोषणा कर सकती है। इस चर्चा को लेकर राजस्थान की सियासत में हलचल मची हुई है।
इसको लेकर अब सभी की नज़रें पीएम नरेंद्र मोदी जी की ओर से बुलाए गए संसद के विशेष सत्र पर टिक गई हैं। अगर राजस्थान में मरु प्रदेश के रूप में नए स्टेट का गठन होता है तो यह सियासत की समीकरणों को निश्चित रूप से प्रभावित करेगा। बता दें कि आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सीएम अशोक गहलोत ने बजट सत्र में 19 नए जिलों का गठन करके सबको चौंका दिया था। गहलोत के इस मास्टर स्ट्रोक को चुनाव के पहले मतदाताओं को लुभाने की एक बड़ी कोशिश मानी गई है। इसके जवाब में अब केंद्र की भाजपा की सरकार की गहलोत को मात देने का मन बना रही है। ऐसे में सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा है कि आगामी चुनाव को लेकर बीजेपी भी राजस्थान में मरु प्रदेश का गठन कर गहलोत के मास्टर स्ट्रोक का तोड़ निकाल सकती है। सियासी गलियारों में इस बात की जमकर चर्चा हो रही है कि पीएम नरेंद्र मोदी की ओर से बुलाए गए लोकसभा के विशेष सत्र में कई हैरान करने वाले फैसले सामने आ सकते हैं, जिसमें राजस्थान में मरु प्रदेश के गठन का बड़ा फैसला भी हो सकता है। बता दें कि राजस्थान में मरु प्रदेश के गठन को लेकर काफ़ी समय से मांग उठाई जा रही है। राजस्थान में मरु प्रदेश के गठन को लेकर लंबे समय से मांग उठाई जा रही है। यदि केंद्र सरकार की ओर से इसको लेकर बड़ा फैसला लिया गया तो राजस्थान दो प्रदेशों में बट जाएगा। ऐसे में मरु प्रदेश बनने के बाद अगर इस क्षेत्र की बात की जाए तो इस प्रदेश को 20 जिलों को मिलकर गठन किया जा सकता है। इनमें श्री गंगानगर, अनूपगढ़, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, डिडवाना, कुचामन, नीमकाथाना, नागौर, फलोदी, जैसलमेर, जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण, बाड़मेर, बालोतरा, जालोर, सांचौर और सिरोही जिले शामिल हो सकते हैं। राजस्थान में मरु प्रदेश के गठन को लेकर सियासी गलियारों में यह तर्क है कि पश्चिम राजस्थान का यह हिस्सा काफ़ी पिछड़ा हुआ है। इसका मुख्य कारण यहाँ की भौगोलिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक स्थिति अलग है। इसके अलावा जलवायु, कृषि, उद्योग और जनसंख्या घनत्व के कारण भी इस क्षेत्र का विकास कम हो रहा है। लिहाजा यह तर्क दिया जा रहा है कि यदि मरु प्रदेश के रूप में नए स्टेट का गठन होता है तो इस क्षेत्र का तेजी से विकास होगा। राजस्थान के मरु प्रदेश बनाने की मांग आज़ादी के बाद से ही लगातार उठाई जा रही है। इस दौरान उपराष्ट्रपति रहते हुए भैरू सिंह शेखावत ने भी पत्र लिखकर राजस्थान में मरु प्रदेश बनाने की मांग उठाई थी। इसी तरह वर्ष 2001 में भी तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने तीन नए राज्य बनाने की बात कही थी, तब भी राजस्थान में मरु प्रदेश बनाने की मांग ने जोर पकड़ा था। एक और खास खबर आपके लिए, हिसार से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। एंटी करप्शन ब्यूरो हिसार की टीम ने सिंचाई विभाग हिसार के एक्सीएन श्रवण सिंह अकाउंटेंट जगदीश को बिल पास करने के एवज में पैंतीस हजार रुपये रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों किया गिरफ्तार।
सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर और भी सामने आ रही है। इनेलो के गठबंधन करने पर भूपेंद्र हुड्डा ने दी पार्टी छोड़ने की धमकी। राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को साफ संदेश, इनेलो से गठबंधन हुआ तो पकड़ सकते हैं अपनी अलग राह। इनेलो की 25 सितंबर की रैली से पहले हुड्डा पिता पुत्र ने दिल्ली में डाला डेरा।